हाय व्यूअर्स, मैं हूं डॉक्टर प्रेम जी आयुर्वेदिक। देखिए, आज मैं इस वीडियो में आपको दांत की पीलापन को तुरंत दूर करने वाली और दांत की हर तरह की समस्या को पूरी तरह जड़ से ठीक करने वाली, जैसे कि दांत की पीलापन हो और दांत की कालेपन हो और दांत की दर्द हो और दांतों से खून आना और मुंह की दांत की वजह से आने वाली बदबू भी, सब हर तरह की दांत की और मुंह की समस्या को पूरी तरह जड़ से ठीक कर सकता है। इस वीडियो के बारे में आप जानने से पहले मेरी इस चैनल को आप अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। देखिए, पहले आपको इसमें क्या-क्या चीज़ की ज़रूरत पड़ता है और इसे कैसा मुंह साफ करनी है मैं बताएगा। देखिए, इसके लिए पहले आपको चाहिए होता है, ये है फिटकरी, इसे इंग्लिश में आल्यूम बोलता है, ठीक है, फिटकरी। और यह है तुलसी का पत्ते की चूर्ण है, ठीक है। आपको ये फिटकरी कोई भी ग्रोसरी में आसानी से मिल जाती है और आपको ये आप खुद बनानी पड़ती है। ये तुलसी का पत्ते पत्ते को गर्मी में सुखाकर ऐसा चूर्ण बनाकर रख लीजिए, ठीक है। अच्छा चूर्ण बना लीजिए, पाउडर जैसा चूर्ण बनाकर रख लीजिए, ठीक है। अभी इसके साथ आपको एक टूथपेस्ट की भी ज़रूरत पड़ता है, जैसे कि मैं इधर सेंसोडाइन लिया था। आपको अगर कोई भी आदत है, जैसे कि किसी किसी को कोलगेट है और किसी किसी को क्लोजअप है और किसी किसी को दांत कांते है, तो आप जो यूज़ करता है टूथपेस्ट उसी टूथपेस्ट को यूज़ कीजिए, ठीक है। अभी मैं फ़िलहाल ये सेंसोडाइन को यूज़ कर रहा हूँ। अभी आपको ये पेस्ट को कैसा बनाना है मैं बताएगा। देखिए, आपको एक दिन के लिए तो आप जितना पेस्ट को यूज़ करता है उतना पेस्ट को लीजिए, ठीक है। अब इसमें इतना सा तुलसी पत्ते की चूर्ण डालिए और इसमें फिटकरी का चूर्ण भी डालनी है। देखिए, मैं ऑलरेडी फिटकरी का चूर्ण बनाया, ये भी आपको जितना भी दो उंगली में आता है उतना लीजिए, ठीक है। अभी इस तीनों चीज़ को अच्छा सा मिक्स कर लीजिए इस पेस्ट के साथ, ठीक है। ठीक है, आप ऐसा ब्रश का ऊपर लगाकर आपको मुंह धोनी है, या नहीं तो आप ऐसा उंगली के साथ लेकर भी आप दांत साफ कर सकता है, ठीक है। नहीं तो आप ऐसा ब्रश भी यूज़ कर सकता है। ऐसा रोज़ सुबह आप इसे यूज़ कीजिए। इसे यूज़ करने से आपको यूज़ करने पहली दिन से ही आपको रिज़ल्ट मिल जाएगा। जैसे कि आप आज अगर पहले आप यूज़ किया है तो आपको पहले दिन से दांत की हर समस्या दूर होना चालू हो जाता है और आपको मालूम भी पड़ता है, जैसे कि आपका दांत की पीलापन भी ठीक हो रहा है करके और कालापन भी ठीक हो रहा है करके और मुंह की बदबू भी ठीक हो रहा है करके आपको पहले दिन से ही मालूम पड़ता है। आप थोड़ी दिन ऐसे ही लगातार यूज़ करने से आपकी हर तरह की दांत की समस्या, मुंह की समस्या पूरी तरह दूर हो जाता है, ठीक है। और ऐसा अच्छा अच्छा वीडियोस की जानकारी के लिए मेरे इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट करने के लिए। आपको इस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।